हेलो फ्रेंड्स, Bright E-LEARNING के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि assessment year 24-25 finance year 23-24 की जो ITR है वो आप कैसे भर सकते हो ऑनलाइन। आज हो गई फर्स्ट अप्रैल 24, तो आज ही से गवर्नमेंट ने लॉन्च कर दिए उनके फॉर्म। ऑनलाइन आप ITR स्वयं भर सकते हैं घर बैठे। कैसे भरेंगे, इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल के अंदर लिखना है income tax dot G O V dot in. इसके बाद फर्स्ट साइड आ रही इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ राइट साइड में रजिस्टर और लॉगिन का टेब आ रहा है, आपको लॉगिन वाले टेब पे क्लिक करना है। अगर मान लो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं है तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे इसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पे दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हैं। हमारा ऑलरेडी रजिस्टर है तो हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन वाले टेब पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ जो आगे की प्रोसेस है वो ओपन हो रही है। यहाँ लॉगिन में एंटर your user ID मांग रहा है। यूजर आईडी आपके जो पैन नंबर होंगे वो होंगे। आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद डिक्लेरेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखना है पासवर्ड और कंटिन्यू करना है। अगर मान लो आपके पास पासवर्ड नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड करके आप पासवर्ड यहाँ से बना सकते हैं। उसका वीडियो ऑलरेडी चैनल पे दिया हुआ है। कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ खुल गया डैशबोर्ड और यहाँ पे जो है वो आ गया फॉर असेसमेंट ईयर 25, 24-25 और फाइल नाउ का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ से आप रिटर्न फाइल कर सकते हैं। आपको यहाँ फाइल नाउ पे क्लिक करना है। फाइल नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। तो करंट असेसमेंट ईयर फर्स्ट अप्रैल से ही स्टार्ट हो गया 24-25, तो हम यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे 24-25 और इसके बाद ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। आप चाहो तो ऑफलाइन यूटिलिटी से भी यहाँ कर सकते हो, यूटिलिटी भर के फिर अपलोड कर सकते हो। हम करेंगे यहाँ पे ऑनलाइन फाइल, तो ऑनलाइन पे क्लिक कर देंगे, कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ तीन ऑप्शन आ रहा है, इंडिविजुअल, एच यू एफ, अदर। तो नॉर्मल केस में अगर मान लो इंडिविजुअल हो, जो सिंगल व्यक्ति होता है वो इंडिविजुअल होता है, तो आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद सेलेक्ट ITR फॉर्म यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अभी जो ITR फॉर्म है 1 है, 2 है और 4 है। हम यहाँ पे 1 फाइल कर रहे हैं तो यहाँ ITR 1 सेलेक्ट कर लेंगे। और आपको ध्यान होना चाहिए कि ITR 1 जो होता है वो सैलरी पर्सन के लिए होता है, तो आपको ITR 1 करना है अगर आपकी सैलरी है तो। प्रोसीड विद ITR 1 पे क्लिक करना है। इसके बाद लेट गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे रीजन आ रहा है, रीजन में आप अदर सेलेक्ट कर लेना और कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ कुछ डिटेल्स आ रही है। Income tax department ITR pre file database में जो पिछले साल की आपकी ITR अगर भरी हुई है तो आपकी जो इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आ जाएगी।
इसके बाद यहाँ पे पर्सनल इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। पर्सनल इंफॉर्मेशन में आपके यहाँ पे पैन नंबर, बैंक डिटेल, जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे कंप्लीट इंफॉर्मेशन आ जाएगी। आपको यहाँ पे क्रॉस चेक करना है। नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। तो हमारे केस में अगर मान लो गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, वो सेलेक्ट करना। हमारे केस में अदर है, मतलब प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं तो अदर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फाइलिंग सेक्शन यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है जो ऑलरेडी सेलेक्ट है। इसके बाद अगर मान लो यहाँ पे दे रखा है do you wish to exercise the option under section 115 BAC 6 obtained out of new tax regime. अगर आप न्यू टैक्स रिजीम सेलेक्ट करना चाहते हो तो आपको यस करना है, अदरवाइज नो रहने देना। हमारे केस में हम पहले वाली जो ओल्ड रिजीम है वही रखेंगे। इसके बाद कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद यहाँ पर्सनल इंफॉर्मेशन यहाँ कंफर्म लिखा हुआ गया। Gross total income, gross total income के अंदर आपको जो इनकम है आपकी सैलरी इनकम है या और जो भी इनकम है वो यहाँ पे शो करना है। पहला आता है सैलरी एग्जम्पशन। सैलरी एग्जम्पशन हमारा कुछ नहीं है, हम कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर देंगे यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे gross salary, income from salary का ऑप्शन आ रहा है और इसमें आ रहा है ग्रोस सैलरी। ग्रोस सैलरी यहाँ लिखनी है। लिखने के लिए आपको यहाँ एडिट वाले टैब पे क्लिक करना है। एडिट वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ लिखने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे सैलरी लिखनी है। पूरे साल भर की, पूरे वर्ष भर की जो सैलरी होगी वो सैलरी यहाँ पे आपको कंप्लीटली लिख देनी है। तो हमारी सैलरी जो हमने लिखी है वो यह है। इसके अलावा हमारा कुछ भी नहीं है, और भी कुछ हो तो ये ले सकते हो। यहाँ पे कंट्री रीजन मांग रहा है कि अगर मान लो अदर कंट्री से कोई इनकम आई है तो वो लेना है। हम यहाँ पे हमारी कोई इनकम नहीं तो हम डिलीट कर देंगे इस टैब को। इसके बाद नेचर ऑफ एग्जम्पशन अलाउंसेंस अगर कुछ हो तो आपको यहाँ पे लेना है। नेट सैलरी आपकी है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। आपको सेव वाले टैब पे क्लिक करना है। सेव वाले टैब पे क्लिक करने के बाद अगेन यहाँ पे कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करना है आपको। कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ग्रोस टोटल इनकम में हमारी कंफर्म हो गई। इसके बाद टोटल डिडक्शन, अगर मान लो आपका कोई डिडक्शन है एटीसी के अंतर्गत तो वो डिडक्शन आपको यहाँ लेना है। और जो डिडक्शन मिलेंगे वो केवल आपको ओल्ड स्कीम में मिलेंगे, न्यू स्कीम में नहीं मिलेंगे। अगर हम न्यू स्कीम लेते तो यहाँ पे हमारा कोई डिडक्शन नहीं मिलता। हमारा कोई भी डिडक्शन नहीं है। आपका अगर कोई डिडक्शन हो तो आप यहाँ पे डिडक्शन में ऐड अमाउंट पे क्लिक करके अमाउंट लिख सकते हो। लोडिंग प्रोसेस चल रहा है, जैसे ही कंप्लीट होता है आगे की स्टेप देखते हैं। यहाँ पे साइट में प्रॉब्लम की वजह से थोड़ा सा टाइम लग रहा है।
इसके बाद हम कंफर्म करेंगे क्योंकि हमारा कोई भी डिडक्शन नहीं है। अगर आपका डिडक्शन हो तो आपको डिडक्शन यहाँ पे लिखना है। थर्ड स्टेप हमारी कंप्लीट हो गई, टोटल डिडक्शन आ गया। इसके बाद टैक्स पेड, अगर मान लो आपका कोई टैक्स बन रहा है, इनकम टैक्स बन रहा है, तो आप इनकम टैक्स यहाँ से पेड कर सकते हैं। हमारे केस में ना तो कोई tds है ना कोई इनकम टैक्स है, तो कुछ भी हमारी डिटेल नहीं है। होगी तो यहाँ पे अपडेशन ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपका tds कटा हुआ होगा तो अपडेट होते ही यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो कर देगा। कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करेंगे। कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करने के बाद टैक्स पेड कंफर्मेशन में हमारी जीरो आ गया क्योंकि हमारा कोई टैक्स नहीं था। लास्ट में आता है टोटल टैक्स लाइबिलिटी। अगर मान लो आपकी कोई टैक्स लाइबिलिटी बन रही है कंफर्म करने के बाद, तो यहाँ पे आपका अमाउंट शो कर देगा। यहाँ पे आपका कंप्लीट कंप्यूटेशन शो हो रहा है जिसमें इनकम दिखा रखा है और कंप्लीटली डिटेल यहाँ पे आपकी शो हो रही है। जो भी इनकम की डिटेल होगी शो हो जाएगी। आपको केयरफुली यहाँ पे चेक करना है, कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करना है चेक करने के बाद। इसके बाद हमारी सभी जो टेबल है, personal information, gross total income, total deduction, tax paid, total tax liability, वो यहाँ पे कंफर्म हो गई। आपको ऐसे सभी टेबल वन बाय वन करके क्रॉस चेक करके कंफर्म करनी है। उसके बाद आपको जाना है प्रोसीड वाले टैब पे। प्रोसीड वाले टैब पे जाने के बाद यहाँ पे you need to make a payment, हमारा कोई पेमेंट नहीं बन रहा तो यहाँ पे जीरो लिखा हुआ गया। ये कैलकुलेशन इनकम टैक्स की जो डिटेल्स है अगेन यहाँ शो हो रही है। प्रीव्यू रिटर्न पे क्लिक करके आप ये पूरा जो फॉर्म भरे हो वो रिटर्न का फॉर्म यहाँ पे प्रीव्यू कर सकते हो। डिक्लेरेशन पे क्लिक करेंगे। डिक्लेरेशन पे क्लिक करने के बाद प्रीव्यू प्रोसीड टू प्रीव्यू वाले टैब पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे हमारी डिटेल आ गई I T R one सैज twenty four twenty five, यहाँ पे ईयर जो assessment year है वो आ गया। आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, इसको प्रिंट निकाल सकते हो। इसके बाद प्रोसीड टू वैलिडेशन वाले टैब पे क्लिक करेंगे। अगर आपके पास कोई एरर रह जाता है तो यहाँ पे एरर शो करेगा। हमारे केस में यहाँ पे कोई एरर नहीं है तो नो एरर वाज फाउंड यहाँ पे लिखा हुआ गया और वैलिडेशन सक्सेसफुली लिखा हुआ गया। आगे की प्रोसेस करने से पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ कि अगर मान लो आपका कोई tds कटा है तो आप अभी रिटर्न फाइल ना करें, आप कुछ टाइम बाद के बाद रिटर्न फाइल करें, क्योंकि अभी तक जो tds का अमाउंट है वो प्रॉपर यहाँ पे शो नहीं होगा। प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जिस माध्यम से आप वेरीफाई करना चाहते हो, e verify, e verify later, e verify I T R V, तो हम करेंगे ई वेरीफाई नाउ, मतलब अभी करेंगे आधार से वेरीफाई करेंगे। कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे ऑप्शन आ गया, आधार का ऑप्शन आ गया, net banking, through bank account और डीम्ड अकाउंट, और भी काफ़ी ऑप्शन दे रखे हैं। हम यहाँ पे आधार से वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे I would like to Aadhaar verification. Continue वाले टैब पे क्लिक करेंगे, I agree to validate my Aadhaar detail पे क्लिक करेंगे, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर दिया गया है उस पे गया ओटीपी, वो ओटीपी हम यहाँ पे फिल करके रिटर्न को फाइनली सबमिट कर देंगे।
आपको ये देखना है कि जब आप रिटर्न फाइल कर रहे हो तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हो तो आपका अगर tds कटा है तो आप tds कंप्लीटली शो होने के बाद ही इसको फाइल करें, उससे पहले फाइल नहीं करें, क्योंकि अभी क्वार्टर फोर की जो tds की रिटर्न जानी है वो बाकी है। जैसे क्वार्टर फोर की tds की रिटर्न जाएगी तो आपका जो कंप्लीट tds है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर आपका tds कटा है तो आप अभी रिटर्न ना फाइल करके बाद में रिटर्न फाइल करें।
सेलेक्ट करना है, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है और जो आधार कार्ड में मोबाइल नंबर दिए हैं उस पर गया ओटीपी। जैसे ही ओटीपी यहाँ पे फिल आता है आपको यहाँ पे ओटीपी फिल करना है और वैलिडेट पे क्लिक करना है। जैसे आप वैलिडेट पे क्लिक कर दोगे आपकी ITR सक्सेसफुली यहाँ पे फाइल हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप अपनी ITR घर बैठे भी फाइल कर सकते हैं। Thank you for watching, bye bye. इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Bye bye, thanks.